So what's up guys, first of all welcome to our channel help hai beta.
तो दोस्तों आज की वीडियो में हम विगत वर्षों में सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले Top 10 gk के क्वेश्चन लाए हैं और आगे भी इनके पूछे जाने की पूरी संभावना है, इसलिए आप वीडियो को पूरे ध्यान से देखिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम वीडियो को करते हैं शुरू। तो क्वेश्चन फर्स्ट रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, विजयनगर के मध्यकालीन नगर को आजकल क्या कहते हैं? ऑप्शन है चंद्रगिरी, हलेबिंदु, हम्पी या फिर कोंडविंडू। दोस्तों प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर गेस करने के लिए आपको पाँच सेकंड का समय दिया जाएगा और इसके लिए आपका समय शुरू होता है अब। सही आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर तीन हम्पी। विजयनगर के मध्यकालीन नगर को हम्पी कहा जाता है और हम्पी इस समय कर्नाटक में स्थित है। सेकंड क्वेश्चन है, दिल्ली के पुराना किला का निर्माण किस शासक के शासनकाल में हुआ था? ऑप्शन है हुमायूं, अकबर, शाहजहां या फिर बाबर के शासनकाल में। सही आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर एक हुमायूं। दिल्ली के पुराना किला का निर्माण हुमायूं द्वारा 1533 से 1538 ईस्वी के मध्य करवाया गया था, परंतु शेरशाह सूरी द्वारा दिल्ली पर आक्रमण करने के बाद इस किले का नाम शेरगढ़ कर दिया गया। क्वेश्चन थर्ड है, शिवाजी को पकड़ने के लिए औरंगजेब द्वारा किस जनरल को भेजा गया था? ऑप्शन नंबर एक अबुल फजल, ऑप्शन नंबर दो अफजल खान, ऑप्शन नंबर तीन मलिक कपूर या फिर ऑप्शन नंबर चार शाइस्ता खान को। सही आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर चार शाइस्ता खान को। 1660 ईस्वी में औरंगजेब ने अपने मामा शाइस्ता खान को दक्षिण का सूबेदार बनाया और शिवाजी को खत्म करने का आदेश दिया था। क्वेश्चन फोर्थ है, भारत के किस राज्य की एक भी सीमा समुद्र से नहीं मिलती है? गुजरात, आंध्र प्रदेश, राजस्थान या फिर दिल्ली की। सही आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर तीन राजस्थान की। भारत के राजस्थान राज्य की एक भी सीमा समुद्र से नहीं मिलती। क्वेश्चन फिफ्थ है, पालघाट दर्रा किस किस राज्य को आपस में जोड़ता है? ऑप्शन नंबर एक सिक्किम और पश्चिम बंगाल को, ऑप्शन नंबर दो महाराष्ट्र और गुजरात को, ऑप्शन नंबर तीन अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम को, ऑप्शन नंबर चार केरल और तमिलनाडु को। सही आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर चार केरल और तमिलनाडु को। पालघाट दर्रा केरल और तमिलनाडु को आपस में जोड़ता है। क्वेश्चन सिक्स्थ है, कौन सी पर्वत श्रेणी भारत में स्थित है? Arakan Yoma, Suleman, salt range या फिर पीर पंजाल।
सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार पीर पंजाल। पीर पंजाल पर्वत श्रेणी भारत में स्थित है। क्वेश्चन सेवन्थ है, भारत में सर्वाधिक उपजने वाली फसल कौन सी है? ऑप्शन नंबर एक चावल, ऑप्शन नंबर दो गेहूं, ऑप्शन नंबर तीन मक्की या फिर ऑप्शन नंबर चार बाजरा। तो सही आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर एक चावल। भारत में सर्वाधिक उपजने वाली फसल चावल है। क्वेश्चन एट है, श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? ऑप्शन नंबर एक मत्स्य उत्पादन, ऑप्शन नंबर दो बीज उत्पादन, ऑप्शन नंबर तीन दूध उत्पादन या फिर ऑप्शन नंबर चार इनमें से किसी से भी नहीं। क्वेश्चन एट का आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर तीन दूध उत्पादन। श्वेत क्रांति का संबंध दूध उत्पादन से है और भारत में इस क्रांति का जनक वर्गीज कुरियन को माना जाता है। क्वेश्चन नाइन है, उत्तर पूर्वी भारत में बहने वाली राष्ट्रपरीय नदी कौन सी है? ऑप्शन नंबर एक ब्रह्मपुत्र, ऑप्शन नंबर दो गंगा, ऑप्शन नंबर तीन कृष्णा या फिर ऑप्शन नंबर चार गोदावरी। सही आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर एक ब्रह्मपुत्र। उत्तरी भारत में बहने वाली राष्ट्रपरीय नदी ब्रह्मपुत्र है। Question ten and last question है, अभ्रक का सबसे बड़ा भंडार कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर एक दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन नंबर दो भारत, ऑप्शन नंबर तीन अमेरिका या फिर ऑप्शन नंबर चार ऑस्ट्रेलिया में। सही आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर दो भारत। भारत विश्व में अभ्रक सीड का सबसे बड़ा उत्पादक और सबसे बड़ा निर्यातक देश दोनों है। भारत में कुल अभ्रक सीड के उत्पादन का 90% भाग निर्यात कर दिया जाता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में ये भी बताएं कि आपको कितने क्वेश्चंस का सही आंसर आता था। और ऐसे ही अधिक वीडियो के लिए हमारे चैनल Help hai beta को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले। हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.